साथियों, ये है हमारी सीरीज लाइट और ये सीरीज को हम लगा देते हैं यहाँ पर 220 वोल्टेज में। अब हम इसमें चेक करते हैं तो यहाँ पर इसमें होल्डर में बढ़िया से करंट आ गया है। और ये देखिए हमारे पास एक बल्ब है, इसमें तीन कलर शामिल हैं, एक ही बल्ब में तीन कलर। अब चलिए, अब हम यहाँ पर हमारे पास दो एलईडी जो ख़राब हैं इनको हम चेक करते हैं। यहाँ पर ये पूरी तरीके से बंद है और ये भी बंद है। ये दोनों बल्ब को रिपेयर करना बहुत ही सरल है और एक नई तरीके से हम आपको बताते हैं। अब जैसे ये LED Bulb है और इसका डिफ्यूजर ढक्कन नहीं खुल रहा है, इस तरीके से आप चाकू या कोई पत्ती लीजिए और फिर इसको आप किनारे पे कहीं पे इस तरीके से लगाइए। ये देखिए, जैसे आप इस तरीके से लगाएंगे या फिर इसको इस तरीके से आप लगा सकते हैं यहाँ पर, और इसको दबा के और कुछ इस प्रकार से आप खोलेंगे, या फिर इसको इस तरीके से लगाएंगे और फिर इसको थोड़ा सा ऐसे ही करेंगे तो आसानी से कोई भी डिफ्यूज़र हो बहुत आसानी से ओपन हो जाएगा। तो ये तो ढक्कन की बात हो गई। अब यहाँ इसको चेक कर लेते हैं। सबसे पहले हम इसकी जो एम सी पी सी बी है इसकी एस एम डी को चेक करने के लिए हम ये डोरी का छोटा सा टुकड़ा ले लेते हैं। अब हम इसको एस एम डी पर लगाएंगे। पहले हम यहाँ पर देखेंगे इसमें करंट आ रहा है, ये ओके है। अब इसकी जो एस एम डी है इसको हम चेक करते हैं। ये देखिए, जो भी एस एम डी ख़राब होगी वहीं से हमारा जो बल्ब है वो जगने लगेगा। जैसे ये वाली जो एस एम डी है ये ख़राब है और यहीं से हमारा जो बल्ब है वो ग्लो कर रहा है। तो इसका मतलब है इसकी जो एम सी पी सी बी है इसमें थोड़ा सा लोड ज़्यादा पड़ा, पावर ज़्यादा आया, जिससे ये वाली जो एस एम डी है वो ख़राब हो गई। इसको हम चिन्हित कर लेते हैं। अब हम दोस्तों क्या करेंगे, इसको बहुत ही छोटे और हल्के तरीके से हम आपको बताते हैं। आपके पास जो ड्राइवर हैं ख़राब पड़े होंगे उसमें एक Capacitor लगा होता है जो कि ख़राब Capacitor है। अब यहाँ पर क्या रहेगा, इस Capacitor के माध्यम से हम इस LED को रिपेयर करेंगे। अब इसमें होता क्या है, जैसे ये जो Capacitor है, ये Capacitor मान लो छोटी सी बैटरी जो कि पावर को क्या करता है, थोड़ा सा स्टोरेज में कर लेता है। और इसका स्टोरेज का जो मुख्य कारण है, इसमें जो पत्ती है ये बैटरी के टाइप में है, इसमें कार्बन लगा रहता है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको पूरा सा काट करके और इसकी जो पत्ती है इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, कुछ इस प्रकार से इसमें जो पत्ती है ये इसमें पूरी है। हम जूम करके और दिखा देते हैं आपको।
ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से इसमें जो पत्ती है, एक ऊपर से कार्बन की प्लेट है मतलब कहन के, और उसके बाद ये पुट्ठा लगा हुआ है इस तरीके से। जैसे जिस प्रकार से जो लिथियम आयरन की बैटरी होती है वैसे उसमें भी है। मतलब जैसे पहले बताया ना कि इसमें एक मिनी बैटरी मान लो, इसमें भी आप देखेंगे बहुत सारे अगर Capacitor आप देखेंगे कि जब ये सर्किट में हम लगाते हैं, एसी पावर में देते हैं, तो उसके बाद में थोड़ा सा इनमें स्टोरेज हो जाता है। इनके अगर तार आपस में हम टकराते हैं तो इसमें एक चिंगारी निकलती है और छोटा सा झटका भी रहता है। तो इस तरीके से ये स्टोर कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसकी यही एक पत्ती को लेकर ये देखिए एसएमडी को हटा देते हैं इस तरीके से, ये पूरा बढ़िया से क्लीन कर लेंगे। अब ये दोस्तों उपाय तब करना है जब आपके पास कोई सोल्डरिंग आयरन मशीन नहीं है और कोई आपको सोल्डरिंग या कोई सामान की आवश्यकता नहीं होगी। यहाँ पर सिंपल सा इसकी जो पत्ती है इस तरीके से हम काटेंगे, जैसी पीली एसएमडी है ठीक उसी प्रकार से हम इसको चौकोर काट लेंगे, आयत के हिसाब से काट लेंगे। और उसके बाद में फिर हम इसको लगाने के अब कई तरीके हैं, तो हम आपको सादा सिंपल तरीका बताते हैं कि इसको आप टैप में यूज करिएगा सीधा सीधा। अब ये काफ़ी ये भी रहता है कि टैप लगाते समय ये टैप तो चिपकेगा नहीं, अच्छे से फिट नहीं होगा तो कैसे काम करेगा। तो यहाँ पर बताते चलें दोस्तों, ये जो पत्ती हम लगा रहे हैं एक तरह से ये कागज़ का काम कर रही है और ये समतल है, इसमें कोई ऊपर नीचे भाग नहीं है, ये समतल पत्ती है। तो समतल पत्ती होने के कारण ये इसकी जो पकड़ है वो अच्छे से हो जाएगी। तो इस प्रकार से ये जो हम काम करेंगे तो बढ़िया से काम करेगा ये। ये देखिए कुछ इस प्रकार से, और जहाँ पे ये दोनों भाग हैं यहीं पे इनको हमको आपस में लगाना है ताकि ये जो दोनों भाग हैं ये आपस में शॉर्ट हो जाएंगे। हालांकि दोस्तों बताते चलें, ये जो जुगाड़ है ये बहुत ज़्यादा टिकाऊ नहीं है। ये एक एसएमडी ख़राब है और भी एसएमडी ख़राब हो सकती हैं। ये आपका एक तरीका है शॉर्ट टर्म, जब आपके पास कुछ भी सामान नहीं है और आपको बल्ब को रिपेयर करना है तो एक बहुत शॉर्ट तरीके से आप रिपेयर इसको इस प्रकार से कर सकते हैं। बाकी जब भी आपकी एसएमडी ख़राब हो उसके लिए आप या तो रेजिस्टेंस का उपयोग करें या फिर इसकी जो एसएमडी है उसको बदल सकें। तो ये अभी कुछ समय के लिए आपका काम चल जाएगा और ऐसा नहीं है कि हाल के हाल ख़राब हो जाए, ये काफ़ी समय तक काम अच्छे से करता भी है। और फिर इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है, ये ख़राब होने के लिए आप नया बल्ब लाओ वो भी ख़राब हो जाएगा, लेकिन हालांकि ये शॉर्ट करने से काफ़ी समय तक ये अच्छे से काम चल जाता है। तो इस प्रकार से इसको आप शॉर्ट करके रिपेयर कर सकते हैं। चलिए अब ये इसमें क्या है दोस्तों, ये देखिए जैसे हम ये लाइट के पास कर रहे हैं ये ब्लिंकिंग कर रहा है, हालांकि ये ब्लिंकिंग नहीं कर रहा है, इसका जो करंट है वो इसी प्रकार से आता है। जब हम कैमरे के नज़दीक में आते हैं तो ये बिल्कुल स्पष्ट हमको दिखने लगता है। तो ये इसकी विशेषताएं होती हैं। कोई भी बल्ब आप लो, अगर आप कैमरे के नज़दीक में करोगे तो ये जो जल्दी जल्दी बुझता जलता है ना वो समझ में आ जाता है। चलिए अब ये वाला जो है इसको भी, ये डीओबी बल्ब है और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसमें पहले से एक एसएमडी जली हुई है।
इसको भी हम देख लेते हैं, इसको भी शॉर्ट करके देख लेते हैं। यहाँ तो स्पष्ट ही दिख रहा है, ये देखिए ये तो स्पष्ट दिख रहा है कि एक एसएमडी जो है वो जली है, इसको हम हटा देंगे। और ठीक इसी प्रकार से जैसे हमने उसको रिपेयर किया था वैसे हम इसको करेंगे, बस थोड़ा सा अंतर हो जाएगा। अंतर क्या हो जाएगा हम देखते हैं आपको। उसमें हमने टैप का यूज किया था, इसमें हम टैप का यूज नहीं करेंगे, ये विशेष रहेगा। पहले हम इसको साफ कर लेते हैं इस तरीके से। उसके बाद में हम इसी में थोड़ी सी यही जैसे हमने पहले निकाली थी, फिर से हम एक पत्ती निकाल लेंगे छोटी सी इस तरीके से। ये देखिए बिल्कुल फिक्स आ जाएगी। अब यहाँ पर हमारे पास वो लाल वाला टैप नहीं, ये डबल टैप का यूज करेंगे हम। इससे क्या रहेगा, ये बल्ब जो है वो बिल्कुल सटीक बना रहेगा, ये यहाँ वहाँ नहीं भगेगा। और ये देखिए ये बढ़िया से चिपक जाएगा। अब जैसे ये ठीक से नहीं चिपका, अब हम आपको दिखा देते हैं ये कमी क्या हो जाती है। कभी कभी यदि बल्ब नहीं जलता है तो इस तरीके से जैसे हमने इसको चिपकाया और उसके बाद फिर हम चलाते हैं इसको, ये चेक करते हैं तो ये देखिए ये अभी नहीं जल रहा है। इसमें गलती क्या हुई है, यहाँ पर जो हमने अभी पत्ती लगाई हुई है वो ठीक नहीं लगी है, जो दोनों भाग के एसएमडी के माइनस प्लस है उसमें ठीक नहीं लगी। इस प्रकार से हम ठीक करके फिर से इसको दबाएंगे, ये अब ठीक लग गई है। अब हम इसको चेक करेंगे तो अब ये काम करना चाहिए। ये देखिए दोस्तों ये बल्ब रेडी हो गया, बढ़िया तैयार हो गया। तो इस तरीके से दोस्तों जितने भी आपके घर पे जो ख़राब बल्ब पड़े हुए हैं, यदि आपके पास कोई सामान नहीं तो इस तरीके से आप रिपेयर कर सकते हैं।